इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे BYJU'S Odisha women T twenty league के आज के फर्स्ट मैच के बारे में। दोस्तों यह मैच उड़ीसा रेड वुमेन और उड़ीसा वायलेट वुमेन के बीच खेला जाएगा। बता दो दोस्तों मॉर्निंग में 9 बजे से यह मैच स्टार्ट होगा। और दोस्तों इस मैच से रिलेटेड जो मेरा फाइनल स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन होगा वो मैं आपको आठ बज के पैंतालीस मिनट पर टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों यदि आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ज्वाइन कर लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो टूर्नामेंट का यह फर्स्ट मैच है और दोस्तों फर्स्ट मैच में आपके पास बहुत ही शानदार मौका है स्मॉल लीग क्लीन स्वीप करने का। तो दोस्तों स्मॉल लीग क्लीन स्वीप कराने में आपको प्लेयर स्टैटिक्स बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दोनों टीमों से related total player statistics provide करूंगा और दोस्तों साथ ही साथ कुछ मैं ऐसे प्लेयर आपको बताऊंगा जिनका सिलेक्शन परसेंटेज दो परसेंट है, तीन परसेंट है, लेकिन दोस्तों आप उन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। यहाँ तक कि दोस्तों आप उन्हें स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे लोगों को अभी प्लेयर स्टैटिक्स नहीं मिल रहा है, इसलिए उनको नहीं मालूम है दोस्तों उस प्लेयर के बारे में। लेकिन दोस्तों मैं आपको कोशिश करूंगा कि मैं आपको एक एक प्लेयर के बारे में बताऊं जो आज के मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। मैं आपको दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा ग्रैंड लीग के लिए भी बताऊंगा प्लेयर जो आप सिर्फ और सिर्फ उन्हें ग्रैंड लीग में ट्राई करना। और दोस्तों जो फाइनल और यदि मैं एक्स्ट्रा ग्रैंड लीग का तीन से चार कॉम्बिनेशन बनाता हूं तो दोस्तों वो भी चीज़ मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा टॉस के बाद। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, आप टेलीग्राम के साथ तो हंड्रेड परसेंट जुड़ जाना। और दोस्तों यदि आप नए हो तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजाना। बता दूं दोस्तों मैं अपने यूट्यूब चैनल पे प्रत्येक वीडियो में आपको दो सौ पचास रुपये का गिव अवे प्रोवाइड कर रहा हूं और दोस्तों ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ आज के लिए है। इसके बाद दोस्तों दस दिन फिर से मैं गिव अवे प्रोवाइड नहीं करूंगा, लेकिन फिर से दस दिन बाद दोस्तों आपको प्रत्येक वीडियो में दो सौ पचास रुपया विन करने का फिर से मौका मिलेगा। और दोस्तों दो सौ पचास रुपया विन करने के लिए दोस्तों आपको कोई भी क्वेश्चन का जवाब नहीं देना है, बस दोस्तों आपको फर्स्ट लाइक करना और फर्स्ट कमेंट करना है। जब भी मेरा वीडियो अपलोड होगा दोस्तों आपको तुरंत लाइक करना और नंबर वन पे आपका कमेंट होना चाहिए। दोस्तों आप दो सौ पचास रुपया विन कर जाओगे। समझ सकते हो कितना शानदार मौका है मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। तो दोस्तों इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना। जैस, जैसे ही मेरा वीडियो आएगा आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिल जाएगा और दोस्तों आप ईजिली फर्स्ट लाइक और फर्स्ट कमेंट करके दो सौ पचास रुपया आप अपने पास रख सकते हो। आप कहीं लॉस कर रहे हो दोस्तों फैंटेसी में तो दोस्तों आप यहाँ से पैसा अर्न कर सकते हो और फिर से फैंटेसी खेल सकते हो और विन कर सकते हो। तो दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करना और कोशिश करना दो सौ पचास रुपया विन करने का। दोस्तों कॉम्बिनेशन बताने से पहले मैं दोनों टीमों का आपको कुछ मैच डिटेल प्रोवाइड कर देता हूँ, ये चीज़ आपको काफ़ी हेल्प करेगा दोस्तों कॉम्बिनेशन बनाने में। दोस्तों आज का जो मैच होने वाला है ये मैच होगा दोस्तों ड्रीम्स क्रिकेट ग्राउंड पे। यहाँ का दोस्तों पिच रिपोर्ट का बात करें तो बैलेंस विकेट रहेगा और मेनली बैट्समैन को यह ग्राउंड बहुत ज़्यादा फेवर करता है। एवरेज स्कोर दोस्तों आज के मैच में एक सौ बीस और एक सौ तीस के बीच में रहेगा दोस्तों, क्योंकि यह टूर्नामेंट का फर्स्ट मैच है। टूर्नामेंट का फर्स्ट मैच में दोस्तों हमेशा एवरेज स्कोर ज़्यादा ही रहता है। महिला का दोस्तों मैं बात कर रहा हूं तो दोस्तों एक सौ बीस और एक सौ तीस का एवरेज स्कोर रहेगा।
एवरेज विकेट बात करें तो बारह रहेगा, क्योंकि वुमेन का मैच है तो ये तो हंड्रेड परसेंट मान के चलना विकेट तो काफ़ी सारा गिरेगा, तो एवरेज स्कोर बारह रह सकता है, आप इससे ज़्यादा भी उम्मीद कर सकते हो। इस ग्राउंड का दोस्तों बात करें तो इस ग्राउंड पे इससे पहले तीन इंटरनेशनल ओडीआई मैच हुए हैं, टी ट्वेंटी मैच दोस्तों नहीं हुए, लेकिन हाँ तीन ओडीआई मैच हुए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने एक मैच विन किया था और सेकेंड बैटिंग करने वाली टीम ने दोस्तों दो मैच विन किया था। और तीनों ओडीआई मैच में दोस्तों दो इंग्लैंड का हुआ था और एक अफ्रीका और इंडिया का हुआ था। बात करें दोस्तों दोनों टीमों का पिछले पांच मैचों का रिसेंट परफॉर्मेंस क्या रहा है, तो दोस्तों जो मैं अभी आपको रिसेंट परफॉर्मेंस बता रहा हूँ, ये दोस्तों जो पिछले साल टी ट्वेंटी मैच हुआ था उसका मैं बता रहा हूँ। दोस्तों पिछले साल उड़ीसा रेड का पिछले पाँच मैच में पाँच मैच विन की थी, वहीं दोस्तों उड़ीसा वायलेट ने पिछले पाँच मैच में तीन मैच विन की थी। दोस्तों दोनों के बीच में तीन हेड टू हेड मैच हुए हैं, जिसमें दो मैच उड़ीसा रेड ने विन किया और दोस्तों एक मैच उड़ीसा वायलेट ने विन किया था। तो दोस्तों रिसेंट परफॉर्मेंस और हेड टू हेड यदि दोनों को दोस्तों ध्यान में रखो तो उड़ीसा रेड की टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है as compare to Odisha violet. तो आप लोग दोस्तों कोशिश करना इस वाले मैच में छः पाँच का कॉम्बिनेशन नहीं तो पाँच छः का कॉम्बिनेशन बनाने का। स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा छः पाँच का कॉम्बिनेशन, ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो आप पाँच छः का भी कॉम्बिनेशन बना सकते हो, सात चार का भी कॉम्बिनेशन बना सकते हो। तो दोस्तों ये बात का ख्याल रखना, ज़्यादा आप लोग स्मॉल लीग में चेंजेस मत करना। स्मॉल लीग में छः पाँच का कॉम्बिनेशन बहुत सही है, क्योंकि टूर्नामेंट का दोस्तों फर्स्ट मैच है। मैं आपको बस एक से दो ऐसे प्लेयर बताऊंगा जिनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, यदि खाली उनको टीम में रख लेते हो तो दोस्तों आप यूं ही विन कर जाओगे स्मॉल लीग। ग्रैंड लीग में आप दोस्तों रिस्क ले सकते हो, सात चार का कॉम्बिनेशन सही रहेगा। ये दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं आज के मैच में हम लोग कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे, और साथ ही साथ दोस्तों बता दूं मैं आपको प्लेयर स्टैटिक्स भी प्रोवाइड करूंगा, तो यदि दोस्तों आपके पास कॉपी पेन हो तो जरूर नोट कर लेना, नहीं तो दोस्तों ध्यान में रखना, बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों प्लेयर स्टैटिक्स, प्लीज़ ये बात का दोस्तों ध्यान रखना। और जो मैं आपको प्लेयर स्टैटिक्स बता रहा हूँ दोस्तों, ये जो पिछले साल जो वुमेन टी ट्वेंटी मैच हुए थे, Odisha women T twenty match, मैंने दोस्तों वहाँ से टोटल नोट किया है। तो दोस्तों ये नहीं समझिएगा कि मैं आपको कुछ भी बता दे रहा हूँ। जो पिछले साल हुआ था दोनों टीमों का मैच जो हुआ था, दोनों टीमों का जो प्लेयर ने परफॉर्मेंस किया था पिछले साल पूरे टूर्नामेंट में, मैंने सभी प्लेयर का स्टैट्स वहीं से निकाला है, तो ये बात का दोस्तों ध्यान रखना। दोस्तों आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दो बेहतरीन ऑप्शन दिखेंगे, एम राउत और एस राउत। दोस्तों देखो सभी लोगों एम राउत के साथ जा रहा है, लेकिन दोस्तों एस राउत का बहुत शानदार रिकॉर्ड है टी ट्वेंटी में। सोलह मैच खेले दोस्तों, दो सौ पचहत्तर रन स्कोर किए और पच्चीस का एवरेज रहता है और टॉप ऑर्डर में दोस्तों बैटिंग करने आते हैं, इसलिए दोस्तों मैं एस राउत के साथ जा रहा हूँ, लेकिन आप एम राउत के साथ जा सकते हो। इनका मैं बात करूँ तो छः मैच खेले टी ट्वेंटी में और मात्र बासठ रन स्कोर किए, तो ये बात का दोस्तों ध्यान रखना। यदि टी रंजना दोस्तों खेलती है तो काफ़ी अच्छी पिक हो सकती है ग्रैंड लीग के लिए, स्मॉल लीग में दोस्तों मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। बैटिंग सेक्शन से एम मेहता मेरे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है। इन, इन्होंने दोस्तों नौ टी ट्वेंटी मैच खेला है, तीन सौ अट्ठाईस रन स्कोर किया और साथ ही साथ दोस्तों इनका एवरेज सिक्सटी सिक्स का रहता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है दोस्तों, कैप्टन वाइस कैप्टन के भी बहुत ही शानदार ऑप्शन है। नीचे से दोस्तों मैं एस स्वान के साथ जा रहा हूँ और एस सिंह के साथ जा रहा हूँ। एस स्वान ने दोस्तों नौ मैच खेले हैं टी ट्वेंटी में, नाइन्टी एट रन स्कोर किए, तैंतीस का एवरेज है दोस्तों।
ए सिंह दोस्तों देखो इनका सत्रह परसेंट सिलेक्शन परसेंटेज है, लेकिन दोस्तों बता दो ये बॉलिंग बैटिंग दोनों आपको करके देगी। नौ इंटरनेशनल मैच में दोस्तों 192 रन स्कोर किए हैं, इक्कीस का एवरेज है और साथ ही साथ दोस्तों इन्होंने सात इंपॉर्टेंट विकेट लिया है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है दोस्तों, इन्हें आप लोग इग्नोर मत कर देना। पी रानी दास दोस्तों ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो, तीन मैच खेले, दो विकेट लिए और दो रन स्कोर किए, बॉलिंग बैटिंग दोनों करती है। नीचे से दोस्तों उतने खास आपको ऑप्शन नहीं दिखेंगे। हाँ ए बेंचपाल खेलते तो दोस्तों इन्हें भी आप लोग ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करना। नौ मैच खेले टी ट्वेंटी में, एक सौ छः रन स्कोर किए और बारह का एवरेज है दोस्तों। और ऑलराउंडर सेक्शन का बात करें तो दोस्तों सबसे ऊपर आपके लिए दिव्या दर्शनी बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक है दोस्तों। ये इंटरनेशनल मैच खेल चुकी है, इन्होंने सात टी ट्वेंटी मैच में one eighty five run score किए है, छियालीस का दोस्तों इनका एवरेज और तीन इंपॉर्टेंट विकेट लिए। तो दोस्तों ये बात का ख्याल रखना, ये इंटरनेशनल खेल चुकी है, तो इन्हें दोस्तों आप लोग इग्नोर मत करना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत ही शानदार पिक है क्योंकि बॉलिंग बैटिंग दोनों करती है। नीचे से दोस्तों बात करें तो एन नायिका का दोस्तों मेरे पास अभी कोई स्टैटिक्स उपलब्ध नहीं है, लेकिन मैं बता दूं टॉस के बाद यदि कोई भी जितना भी न्यू प्लेयर खेले ना, मैं सभी का आपको स्टैटिक्स प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम पे। बस दोस्तों आप लोग Telegram channel के साथ जुड़ जाना, वहाँ पे दोस्तों जितने भी न्यू प्लेयर आएंगे सभी का मैं आपको स्टैटिक्स प्रोवाइड कर दूंगा और उन्हें और उन्हें टीम में रखना है या नहीं रखना है वो भी मैं आपको वहाँ पे क्लियर कर दूंगा। अभी के लिए दोस्तों मैं एन आई के साथ जा रहा हूँ, इनका स्टैटिक्स मेरे पास है और इनका रिकॉर्ड भी मुझे बहुत ही शानदार लगा है। आठ मैच में तैंतीस रन स्कोर किए और सात विकेट लिए दोस्तों टी ट्वेंटी में। नीचे से दोस्तों S Chakra most important pick हो जाती है, बहुत ही कम जनता ने इन्हें अपने टीम में रखा है, मात्र तीन परसेंट दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज है, समझ सकते हो। लेकिन दोस्तों इनका स्टैट्स का बात करें तो ये ओपनिंग करती है, पहली बात तो ये हो गया दोस्तों। और सोलह टी ट्वेंटी मैच में एक सौ बीस रन स्कोर किए और पाँच विकेट लिए, बॉलिंग बैटिंग दोनों कराती है, तो मस्ट ऑफ पिक हो जाते हैं दोस्तों। इन्हें आप लोग ट्राई जरूर करना, आप ईजिली स्मॉल लीग दोस्तों विन कर जाओगे। हेड टू हेड में दोस्तों सामने वाले के टीम में नहीं होंगे और एक से दो विकेट ले लिए तो दोस्तों आप आराम से विन कर जाओगे। इसलिए दोस्तों मैं बोल रहा था बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ध्यान से सुनना और जो भी मैं प्लेयर स्टैटिक्स बताऊँ उसको ध्यान से आप लोग नोट जरूर कर लेना। ग्रैंड लीग के लिए दोस्तों बात करें तो ए मिश्रा खेलती है, खेलने का चांस कम है, तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट हम लोग स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई करेंगे। और ऊपर से दोस्तों पी कुमार यादव उतने खास ऑप्शन नहीं है, तो ये बात का दोस्तों ख्याल रखना है। ए मिश्रा के लिए दोस्तों आप लोग मुझे टॉस का टाइम दो, टॉस के बाद यदि ये खेलती है तब इन्हें हम लोग हंड्रेड परसेंट ट्राई करेंगे और कैसे कॉम्बिनेशन बनाएंगे मैं आपको टॉस के बाद क्लियर कर दूंगा टेलीग्राम पे। बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों ए अनीता सिंह उतनी खास ऑप्शन नहीं है, लेकिन दोस्तों देख सकते हो सिलेक्शन परसेंट तिरानवे परसेंट है, मैं इनके साथ नहीं जा रहा हूँ। ए प्रधान दोस्तों बहुत ही शानदार खिलाड़ी है टी ट्वेंटी में, ग्यारह मैच खेले और दोस्तों ग्यारह विकेट लिए, मेरे लिए दोस्तों मस्ट ऑफ पिक हो जाते हैं। टी प्रधान दोस्तों ये भी अच्छे खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी में नौ मैच खेले, तैंतीस रन स्कोर किए और तीन इंपॉर्टेंट विकेट लिए है। एस लॉरेंस दोस्तों यदि खेलती है तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, मिनी जीएल में भी ट्राई कर सकते हो। ये खिलाड़ी दोस्तों जब भी विकेट लेती है दोस्तों बंच में विकेट लेती है, that mean तीन विकेट चार विकेट ऐसे लेती है।
इसलिए दोस्तों मैं स्मॉल लीग में रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मिनी जीएल ग्रैंड लीग में कर सकते हो। इनका दोस्तों स्टैट्स का बात करें तो नौ मैच में छः विकेट लिए हैं। नीचे दोस्तों आर ए का मेरे आज के इंपॉर्टेंट ट्रम्प कार्ड प्लेयर होने वाली है दोस्तों, बहुत ही शानदार खिलाड़ी है, इंटरनेशनल दोस्तों मैच खेल चुकी है, अभी रिसेंटली दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया से खेल के आ रही है। पाँच मैच खेले हैं, छः रन स्कोर किए और सात इंपॉर्टेंट टी ट्वेंटी में इनका रिकॉर्ड है विकेट लेने का। तो ये चीज़ को दोस्तों ध्यान में रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पिक है आज वाले मैच में, आप इन्हें इग्नोर मत कर देना। आर कुमार प्रसाद दोस्तों नीचे से मेरे लास्ट पिक होने वाले हैं, नौ मैच खेले, चार विकेट लिए और तीन रन स्कोर किए हैं। तो ये सब दोस्तों आज के मेरे स्मॉल लीग स्मॉल लीग के पिक है। कैप्टन वाइस कैप्टन का दोस्तों तो बात करें तो मेरे लिए कैप्टन बहुत ही सिंपल है, आप भी दोस्तों इन्हीं को ट्राई करना। दिव्या दर्शनी वाइस कैप्टन में दोस्तों आपके पास दो अच्छे ऑप्शन है। ए सिंह के साथ मैं अभी जा रहा हूं क्योंकि ये बॉलिंग बैटिंग दोनों करती है, लेकिन दोस्तों आप एम मेहता को भी कर सकते हो ट्राई। यदि उड़ीसा रेड की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो दोस्तों आप एम मेहता के साथ जाना, नहीं करती है दोस्तों तो आप ए सिंह को कर लेना, बॉलिंग बैटिंग दोनों से आपको पॉइंट देगी। तो दोस्तों ये रहा हम लोग का आज का फर्स्ट और आखिरी कॉम्बिनेशन। यदि मैं एक्स्ट्रा ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बनाता हूं तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट मैं टॉस के बाद आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर करूंगा, तो दोस्तों आप लोग टेलीग्राम के साथ जुड़ जाना। अभी के लिए दोस्तों आप इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लो और कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लो। और आशा करता हूं दोस्तों मैंने जो आपको प्लेयर स्टैटिक्स बताया वो आपने नोट किया कर लिया होगा। दोस्तों नोट नहीं किया तो दोस्तों फिर से वीडियो को देखना और फिर से दोस्तों वीडियो को समझने का कोशिश करना मैंने कैसे प्लेयर को अपने टीम में रखा है। दोस्तों फर्स्ट मैच है, फिर से बता रहा हूँ, बहुत ही शानदार मौका है ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग विन करने का। तब तक के लिए दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और आशा करता हूँ आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लिया होगा। नहीं किया दोस्तों तो कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना। और कोशिश करना दोस्तों दो सौ पचास रुपये जो मैं आपको गिव अवे में प्रोवाइड कर रहा हूँ इस वीडियो में, उसे जीतने का कोशिश करना। इस वीडियो में तो दोस्तों नहीं हो पाएगा, लेकिन आज मैं आपको दो तीन वीडियो और अपलोड करूँगा और दोस्तों सभी वीडियो में दो सौ पचास रुपये का गिव अवे रहेगा, तो उस वीडियो में आप कोशिश कर सकते हो। और दोस्तों बता दूं, देखो इस टूर्नामेंट का तो ये तो फर्स्ट मैच है, इसके बाद भी बहुत सारा मैच है और मैं कोशिश करूंगा जो भी इंपॉर्टेंट मैच होगा उसका मैं आपके पास वीडियो लाऊं और वीडियो में दोस्तों कॉम्बिनेशन भी आपके साथ शेयर करूं, प्लेयर स्टैटिक्स शेयर करूं। तो इसलिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी बजा देना, जिससे मैं वीडियो अपलोड करूँगा और आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिल जाएगा मेरे वीडियो का। तो दोस्तों फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.